इस क्वेश्चन को आंसर करो। एंड जब तक आप आंसर करते हो तब तक मैं एक बात कर रहा हूँ। कल रात में शाम को क्लास ओवर होने के बाद में एक बच्चे ने मुझसे क्वेश्चन पूछा, अभी वो इस क्लास में है तो मुझे याद आ गया वापस। क्वेश्चन बहुत अच्छा था, जेन्युइन सा क्वेश्चन था, अभी मैं आपके सामने दोबारा पूछवाऊंगा अभी। बट वो क्वेश्चन पे आने से पहले कई बार क्या होता है ना, बच्चा जब क्वेश्चंस कर रहा होता है तो वो गलत स्ट्रेटजी से अटैम्प्ट करता है। ये उस क्वेश्चन के पीछे का मकसद है। जब आप क्वेश्चंस करते हो तो आपके माइंड में क्या रहता है कि आप ऑप्शन पढ़ते हो एंड फिर आइडेंटिफाई करते हो कि इसमें आंसर कौन सा है। मेरी बात को गौर से सुनना, आप क्वेश्चन देखते हो, क्वेश्चन पढ़ते हो एंड then फिर ऑप्शन देखते हो और ऑप्शन में से आइडेंटिफाई करते हो कि आंसर कौन सा है एंड then फिर टिक करके आगे बढ़ते हो। यही करते हो। कितने बच्चे ऐसे हैं जो ये करते हैं? अच्छा, कितने बच्चे ऐसे हैं जो ये नहीं करते हैं? अच्छा, आप नहीं करते हो, क्या करते हो उसके अलावा बेटा? अगर ये चीज नहीं करते हो तो क्या करते हो? हाँ, अच्छा, तो आंसर आ जाता फिर उससे। देखो बैठो, जब आप क्वेश्चन पढ़ते हो, एक सही तरीका क्या होता है बेटा क्वेश्चन करने का? अगर कोई बच्चा क्वेश्चन पढ़ा और क्वेश्चन पढ़ने के साथ साथ उसके दिमाग में क्लिक हो चुके, दो चीजें हो सकती हैं, दो टाइप के बच्चे यहाँ पे दिक्कत पैदा करते हैं अपने माइंड के अंदर। पहली चीज ये, क्वेश्चन पढ़ा, आंसर क्लिक कर गया, पहली कैटेगरी का बच्चा। दूसरा वो जिसने क्वेश्चन पढ़ा और अब वो ऑप्शन पढ़ेगा तब जाके उसके आंसर उसके दिमाग में क्लिक करेगा, ये दूसरी टाइप की कैटेगरी का बच्चा हो गया। अब आप आइडेंटिफाई करिए कि आप में से कितने ऐसे बच्चे हैं जो कैटेगरी नंबर वन में आ रहे हैं और कितने ऐसे हैं जो कैटेगरी नंबर टू में आ रहे हैं। ये आइडेंटिफाई कर लो, कितने ऐसे जो कैटेगरी नंबर वन में आ रहे हैं। क्या बात है, ईमानदारी से बताना, क्योंकि जितनी ईमानदारी यहां रखोगे, एक टीचर और एक डॉक्टर से कभी झूठ नहीं बोलना चाहिए, क्योंकि झूठ बोलोगे तो पीछे रह जाओगे। ये देखो फिफ्टी परसेंट जनता के हाथ नीचे हो गए <laughs> हैं झूठो तो यानी कि फिफ्टी परसेंट जनता जिन्होंने हाथ खड़े किए थे उनके हाथ नीचे आ चुके हैं। तो अब आप सोचो कि आपके स्ट्रेंथ में से कितने बच्चे हैं, मुश्किल से मुझे लगता है थर्टी परसेंट के आसपास बच्चे होंगे जो कैटेगरी नंबर वन में आ रहे हैं। मतलब जो ये जो थर्टी परसेंट बच्चे हैं ना, इनको ये क्वेश्चन कभी भी दे दो, ये आंसर हमेशा सही करेंगे। ये उस कैटेगरी में बच्चा है, उसको ये आंसर कभी भी दे दो, ये आंसर हमेशा सही करेगा। लेकिन अब जो आप बाकी बच्चे हो, इन्होंने हो सकता है इस बार आंसर सही कर दिया हो, लेकिन अगली बार आप कुछ और सोचेंगे तो आंसर की श्योरिटी सही नहीं है। ये है गलत तरीका। तो ध्यान रखना हमेशा जो आपकी कैटेगरी वन है, जहां क्वेश्चन देखा, क्वेश्चन देख के सीधा क्लिक कर गया कि आंसर क्या होगा मुझे पता है। अब उस आंसर को ढूंढना है इन चार ऑप्शन में से। This is the category one. और यह सही तरीका होता है किसी भी क्वेश्चन पेपर को अटेम्प्ट करने का। अदरवाइज क्या होगा कि वही सेम क्वेश्चन दूसरे एग्जाम में आएगा, आप गलत करोगे। अब मैं आपको बताऊं रोहन, क्या क्वेश्चन था आपका?
सर पढ़ाई तो करते हैं लेकिन पढ़ाई में मन भी नहीं लगता और कंपटीशन से भी डर लगता है।
कंपटीशन से डर लगता है, मन नहीं लगता, मतलब पढ़ाई करते हैं, ये सबका है, पढ़ाई हो रही है तो डर लगता है अपना अपना वो पीछे वालों को तो अपनी मर्जी से मस्त, कोई मतलब ही नहीं है दुनियादारी से, सर आ रहे हैं कि नहीं आ रहे हैं। बेटा मैं भी हूं यहां, I am here, पढ़ा रहा हूं तुम लोगों को। आप सोचो जरा, आप में से सारे बच्चे पढ़ने आते हो यहाँ पे। जैसे मैंने एक उस दिन शायद आपको बताया भी था कि थर्टी परसेंट बच्चे ऐसे जिनका सिलेक्शन नहीं होगा, पर सेवेंटी तो हैं, पर पढ़ते वो थर्टी भी हैं, और डर हंड्रेड परसेंट को लगता है। तो ये डर जरूरी है, बट ये डर आप कैसे भगा सकते हो जब आप ये कैटेगरी नंबर वन से आओ, क्योंकि ये क्वेश्चन कभी गलत नहीं होगा। अगर आपने दस टेस्ट पेपर भी इस कैटेगरी नंबर वन में आके अटेम्प्ट कर लिया ना बेटा, मैं गारंटी दे रहा हूं आपको, आप खुद अपनी ओएमआर शीट की आंसर की बना के आओगे, चाहे कोई भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम हो इंडिया का। अगर आप कैटेगरी नंबर वन के बच्चे में आ रहे हो ना, आपकी आंसर की ही आपके एग्जाम की आंसर की होगी, ध्यान रखना। ये कॉन्फिडेंस होना चाहिए, और ये तभी आएगा जब क्वेश्चन आते ही आंसर और उस आंसर को ढूंढे। ऑप्शन में से आंसर नहीं ढूंढना है, आंसर पता हो आंसर ऑप्शन में ढूंढेंगे। दोनों बातों में फर्क है।